दोस्तों, आज की ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से एक सवाल पूछना चाहूंगा, और अगर आप मेरी वीडियो से कुछ सीखते हैं, मुझे अपना गुरु मानते हैं, तो इस सवाल का जवाब आप अपने मन से जरूर पूछिएगा। और दोस्तों, सवाल ये है कि किस एज ग्रुप के लोग, मतलब कि किस उम्र के लोग YouTube पे सबसे ज़्यादा टाइम बिताते हैं, YouTube पे सबसे ज़्यादा वीडियो देखते हैं। दोस्तों, मैं आपसे ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि इस सवाल के पीछे एक बहुत बड़ा राज छुपा हुआ है। दोस्तों, वीडियोस तो आप सभी बना रहे हैं, मेहनत भी काफ़ी कर रहे हैं, टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग सब कुछ अच्छे से डाल रहे हैं, लेकिन जब तक आप इसके पीछे का साइंस नहीं समझिएगा, YouTube को जब तक आप नहीं समझ पाइएगा, तब तक आप YouTube पे धूम नहीं मचा सकते हैं, YouTube पे धड़ाधड़ धड़ाधड़ वीडियोस viral नहीं कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, जब आप किसी चीज को अंदर से जान लेते हैं, अंदर की जानकारी आपको पता चल जाती है, तो आप कुछ ऐसा कर सकते हैं जो कोई भी नहीं कर सकता। और दोस्तों, ये नॉलेज ना इतनी जल्दी नहीं आती है। दोस्तों, मैंने काफ़ी मेहनत की है, काफ़ी ज़्यादा वक्त, पाँच छः साल वक्त मैंने YouTube पे गुजारा है और कुछ ऐसी चीज़ें सीखी हैं जो अभी 90% यूट्यूबर्स को नहीं पता होंगी। इवन जो अभी YouTube पे बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल भी हैं, उन्हें भी इस बात का पता नहीं होगा। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में इन्हीं कुछ चीज़ों के बारे में आपको विस्तार से बताने वाला हूं और काफ़ी डीप और काफ़ी गहराई में बात करूंगा। तो अगर आप YouTube को लेकर सीरियस हैं, अगर आप चाहते हैं कि मैं फ्यूचर में एक बढ़िया यूट्यूबर बनूं, एक बड़ा यूट्यूबर बनूं और खूब नाम और पैसा कमाऊं, तो इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, ध्यान से सारे वीडियो को देखिएगा और मेरी बातों को समझने की कोशिश कीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये सवाल मैंने आपसे क्यों पूछा। अब दोस्तों, सिंपल सी बात है कि जब आपको ये पता चल जाएगा कि किस एज ग्रुप के लोग, किस उम्र के लोग YouTube पे सबसे ज़्यादा टाइम बिताते हैं, तो उस एज ग्रुप से रिलेटेड आप वीडियोस बनाएंगे। मतलब कि उस उम्र के लोगों को आप जो है वीडियोस दिखाएंगे। अब दोस्तों, जब आप उस उम्र के लोगों के लिए वीडियो बनाएंगे तो आपके वीडियोस पे ऑटोमेटिक ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज आएंगे। और दोस्तों, इसके पीछे का कारण क्या है, जब आप वीडियो अपलोड करते हैं, आप किस कैटेगरी में वीडियो बना रहे हैं मैं उसके बारे में बात नहीं कर रहा हूं, यहाँ पे मैं वीडियो अपलोडिंग के बारे में बात कर रहा हूं। जब आप वीडियोस को अपलोड करते हैं, यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ पे मैंने जो है यहाँ पे मोबाइल फ़ोन में ओपन करके रखा है। अभी मैं अपने मोबाइल फ़ोन को यहाँ पे स्क्रीन पे ले आता हूँ। थोड़ा देर लगेगा मेरी बातों को समझने में, लेकिन आप अगर एक बार समझ गए तो फिर आप बोलेंगे कि वाह, क्या बात बताई है आपने। यहाँ पे दोस्तों आप मेरे मोबाइल फ़ोन को देख पा रहे होंगे, यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने अभी-अभी एक वीडियो अपलोड किया है। इस तरीके से आप भी वीडियो अपलोड करते होंगे, आपका भी जिस कैटेगरी का चैनल होगा, जिस भी वीडियो होगा, वो आप इस तरीके से अपलोड करते होंगे।
करने के बाद दोस्तों यहाँ पे क्या होता है कि आप टाइटल डालते हैं, फिर यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन डालते हैं और डिस्क्रिप्शन डालने के बाद यहाँ पे आपको अनलिस्टेड रखने के लिए जैसा मैंने बताया था वैसे आप रखते हैं, ठीक है। उसके बाद आप ऊपर में नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों जब आप नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शंस आ रहे हैं, ठीक है। ये ऑप्शन जो है ये मैं पिछले अढ़ाई तीन साल से देख रहा हूँ। जब मैं 2015 में मैंने YouTube स्टार्ट किया था तो ये ऑप्शंस पहले नहीं आते थे। पहले डायरेक्ट अपलोडिंग का ऑप्शन आता था, डायरेक्ट आप अपलोड करके वीडियोस और पब्लिश कर सकते थे। लेकिन ये चीज़ इसलिए बनाई गई क्योंकि आपका जो कंटेंट है वो 18 साल से ऊपर का है या 18 साल के नीचे का है, ये बात यहाँ पे YouTube ने जानने के लिए ये जो है ऑप्शन बताया। अब जो न्यू यूट्यूबर्स होते हैं या फिर जो वीडियोस अपलोड करते हैं वो इस चीज में काफी ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पे a yes it's made for kid होना चाहिए या no it's made for kid होना चाहिए। मुझे पता है कि 90% लोग no it's not not made for kid ही करते हैं और आप भी ऐसा करते होंगे, no it's not for kid. लेकिन अब इसकी आगे की बातें बताने जा रहा हूं, जिस बात को आप ध्यान से समझिएगा और मेरी बातों को थोड़ा गौर से सुनिएगा। यहाँ पे दोस्तों बहुत लोग ऐसे भी हैं जो कि वीडियोस बनाते हैं, व्लॉग वीडियो या फिर अपने चाइल्ड पे वीडियो बनाते हैं, अपने डाउटर्स पे वीडियो बनाते हैं, अपने बेटे बेटियों पे वीडियो बनाते हैं। जैसे कि वो कॉमेडी वीडियो ले लीजिए या फिर ब्लॉगिंग वीडियो ले लीजिए या फिर कुकिंग वीडियो ले लीजिए, जिनमें कि उनके बच्चे भी उनके वीडियोस में होते हैं, ठीक है। तो अभी मैं काफ़ी सारे कमेंट पढ़ रहा था, उस कमेंट में लिखा हुआ था कि सर मैं अपने बेटे के साथ वीडियो बनाता हूँ, मैं सर कार्टून वीडियो बनाता हूँ, मैं गेमिंग वीडियो बनाता हूँ, तो मुझे क्या yes it's made for kid select करना चाहिए, क्योंकि मेरे तो बच्चों से रिलेटेड वीडियो हैं, तो क्या मुझे बच्चों से रिलेटेड वीडियो सेलेक्ट करना चाहिए या फिर मुझे no it's made for kid करना चाहिए। अब दोस्तों अभी जो बातें बताने जा रहा हूं ये शायद ही आपको कोई बता पाएगा, क्योंकि ये बातें काफ़ी एक्सपेरिमेंट करने के बाद, काफ़ी एनालाइज करने के बाद ये बातें समझ में आती हैं। अभी दोस्तों मैं आपसे एक सवाल और पूछना चाहूंगा कि क्या यहाँ पे yes it's made for kid अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो आपको कितने परसेंट चांसेस लगते हैं कि आपके वीडियोस पे व्यूज जाएंगे? मैं आपको बता रहा हूं कि आपके वीडियोस पे बिल्कुल भी व्यूज नहीं जाएंगे। क्यों नहीं जाएंगे उसके पीछे का कारण जान लीजिए। यहाँ पे सभी लोग जानते हैं कि अगर आप yes it's made for kid करते हैं तो 16 साल के नीचे के बच्चों को दिखाए जाएंगे, ठीक है। अब आपका कंटेंट कोई कार्टून से रिलेटेड है या फिर कोई बच्चों से रिलेटेड है तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर देते हैं yes it's made for kid. अब होता क्या है, यहाँ पे बच्चे जो होते हैं उनके पास तो अपना खुद का मोबाइल फोन होता नहीं है, जो भी 16 साल से नीचे के हैं उनका खुद का मोबाइल नहीं होता है। और लेकिन सबसे ज्यादा टाइम जो है बच्चे ही मोबाइल पे स्पेंड करते हैं, चाहे वो उनके मम्मी का मोबाइल हो, चाहे वो उनके पापा का मोबाइल है। आप दोस्तों देख सकते हो कि नॉर्मल एज ग्रुप के जो लोग हैं, जो स्कूल कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं या फिर जो जॉब कर रहे हैं या फिर जो हाउस वाइफ हैं, जो खाना बना रही हैं, उन लोगों के पास उतना टाइम नहीं होता है कि वो YouTube पे उतना टाइम दे सके। वो या तो एक घंटे दो घंटे YouTube पे वीडियोस देखेंगे, फिर अपने काम में लग जाएंगे। जो जॉब करने वाले हैं वो जॉब में लग जाएंगे। लेकिन वो क्या करते हैं, अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं। अब वो अपने बच्चों को मोबाइल दे देते हैं या फिर बच्चे जिद करके मोबाइल ले लेते हैं। अब दोस्तों जब बच्चे मोबाइल जिद करके लेते हैं तो उसमें तो आईडी जो लॉगिन होती है वो उनके पापा की या मम्मी की होती है। तो पापा या मम्मी जो है वो तो 18 प्लस है, मतलब कि 18 साल से ज़्यादा उनकी उम्र है, लेकिन वीडियोस कौन देख रहा है? बच्चे देख रहे हैं। अब यहाँ पे होता क्या है कि अगर आप yes it's made for kid कर देते हैं तो यहाँ पे उन बच्चों को दिखाया जाता है जो 16 साल से कम है, और बहुत कम लोग होते हैं 16 साल से कम जिनके पास अपना खुद का मोबाइल फ़ोन होता है, वो उसमें वीडियो देखते हैं। तो यहाँ पे सबसे बड़ा कारण क्या है no it's not for kid select करने का, क्योंकि जो भी बच्चे बच्चे सबसे ज़्यादा, इस बात का जो मैंने क्वेश्चन पूछा था आपसे, इस बात का सबसे बड़ा आंसर ये है कि बच्चे जो हैं, जो बिलो एटीन हैं या फिर 16 साल, 13 साल, 14 साल के बच्चे हैं, ये YouTube पे सबसे ज़्यादा टाइम बिताते हैं। अपने पापा और मम्मी, अपने दादा दादू का मोबाइल लेके सबसे ज़्यादा टाइम बिताते हैं। यही कारण है कि सौरभ जोशी का ब्लॉग चलता है। देख सकते हैं कि एक एक दिन में पाँच पाँच मिलियन, मतलब कि पचास पचास लाख व्यू आते हैं। उसके वीडियो कोई एडल्ट नहीं देखते हैं, कोई बड़े बुजुर्ग नहीं देखते हैं, उसके वीडियो बच्चे देखते हैं। इसीलिए गेमिंग वीडियो पे सबसे ज़्यादा व्यू आते हैं, इसीलिए कार्टून वीडियो पे सबसे ज़्यादा व्यू आते हैं। एक एपिसोड आता है मोटू पतलू का, उस पर आप देख लीजिएगा एक एक दिन में बीस बीस मिलियन व्यू होते हैं। जो भी बच्चों से रिलेटेड कंटेंट होते हैं उस पर सबसे ज़्यादा व्यू जाते हैं YouTube पे। और मैं आपको एक बात क्लियर करना चाहता हूं, आप जितने भी ऑडियंस हैं, अगर आप बच्चों से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं, कार्टून से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं, फिर भी आपको कभी भी नो सॉरी आपको कभी भी yes it's made for kid नहीं सेलेक्ट करना है। आप कोई भी हो, आप किसी भी कैटेगरी का वीडियो बनाते हो, आपको हमेशा no it's made for kid he select करना है। और इस वीडियो में मैं इसके पीछे का साइंस, इसके पीछे का राज इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको पता चल सके कि एक्चुअली में होता क्या है। जब तक आपको ये पता नहीं होगा, जब तक आप ये बात जानेंगे नहीं, तब तक आप खुद से सोच नहीं सकते हैं, खुद से एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते हैं। अब दोस्तों आप खुद कमेंट करके बताइएगा कि क्या मैं गलत बोल रहा हूं कि बच्चे अपने माता-पिता का मोबाइल लेके सबसे ज्यादा इस्तेमाल नहीं करते हैं? क्या ये बात गलत है? हर घर में बच्चे ही सबसे ज्यादा मोबाइल फोन इस्तेमाल करते हैं।
अपने पापा मम्मी का, या फिर कोई भी बड़े अगर गेस्ट भी आ जाते हैं घर में तो उनके भी मोबाइल लेके वो इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, YouTube ओपन कर लेते हैं। आजकल के बच्चे बहुत ज़्यादा स्मार्ट हैं, तो आप कभी भी ये गलती ना करें जब आप वीडियो अपलोड करें, चाहे आप बच्चों से रिलेटेड कर रहे हैं, चाहे आप नॉर्मल वीडियो अपलोड कर रहे हैं, हमेशा आप यहाँ पे no it's not for kid he select करें। और ये एक सबसे बड़ा कारण है जिससे कि बहुत लोगों के वीडियोस पे व्यूज़ नहीं जाते हैं। तो इसीलिए मैं ये वीडियो बना के आज ये सारी बातें क्लियर करना चाहता था। तो दोस्तों अगर आपको थोड़ा सा भी ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक की भरमार कर दीजिए, इतना लाइक कीजिए कि मुझे दिल से लगे कि हाँ ये वीडियो आपको पसंद आई है, और कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी। और ऐसे ही ओरिजिनल कंटेंट देखने के लिए, सच्चाई देखने के लिए YouTube पे ढकोसला मैं नहीं करता हूं दोस्तों, बहुत मेहनत करता हूं, बहुत रिसर्च करता हूं, एक्सपेरिमेंट करता हूं, तब आपके लिए वीडियो लेके आता हूं। ऐसे ही कुछ भी उठा के आपके सामने नहीं ले आता। तो ऐसे ही वीडियो हमेशा देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दिल से धन्यवाद।